सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना पर आपका अपना मुंबाई तान देखो आपको तो मालूम है कि बेंगॉल में जो कार हो यह मेडिकल कॉलेज है उसमें हमारी डॉक्टर की उसका रेप और मडर हो गया था उसके बाद काफी एजिटेशन हो गया बेंगॉल में भी और एजिटेशन के बाद वो कोट में भी सुओ मोटो केस लिया गया और सुप्रीम कोट के जजज ने कहा था कि जो बेंगॉल गवर्मेंट को कि कुछ-कुछ अलग-अलग कैसे सेक्यूरिटी का आरेंजमेंट करना क्या करना वो सब डिटेश दिये थे मगर अभी अल्मोस दो महिने के उपर हो गया कुछ भी उन गवर्मेंट ने कुछ भी वहां किया नहीं है इसके लिए बंगाल के जे जुनियर डॉक्टर्स है उन्होंने पहले कोर्ट के कहने से स्ट्राइक पीछे लिया मगर उनको वापे स्ट्राइक पे जाना पड़ा और अभी गयारा दिन से हमारे बच्चे लोग वहां फास्ट कर रहे है और उसमें से अभी चार लोग चार से पाँच लोग एडमिट भी हो गया क्योंकि उनके है बुरी वह उने लगे हैं और इतने दिनों में बंगाल के जो वहां के मंत्री है या चीफ मिनिश्टर है उन्होंने उनको मिलने की भी कोशिश की नहीं है कल उन्होंने चीफ सेक्रेटरी ने वहां बुलाया था उनको मगर और कुछ आई इसके लिए कि आप वापस ले लो स्ट्राइक वापस ले लो बाद में हम बात करते तो यह बोले कि अभी दो महिने से आप कुछ नहीं कर रहे हैं कुछ तो आश्वरान्स होना चाहिए सेफटी जो डॉक्टर्स की है उदर की वो सबसे इंपॉर्टन्ट है और उसके बाद दो महिने में कोनसे भी हॉस्पिटल में बंगाल में कुछ भी उन्होंने सेफटी के बारे में कुछ भी तैय नहीं किया है प्लास जो उनका शोशन होता था जो medical students है, post graduate students है, उनके पास से पैसे लेते थे, पास करने में पैसे लेते थे, वो भी उनका complaint था, उसमें भी कुछ भी उन्होंने, कुछ problem उन्होंने solve नहीं किया, इसके लिए ये जो है, वो symbolic सब medical colleges में, क्योंकि ये basically medical college का ही problem है, जहां सबसे ज्यादा गर्दी होती है, crowd आता है, और problem होता है, सब medical college में, पूरे भारत वर्ष में, सब medical college में, ये जो symbolic agitation हो रहा है, उनके support में, बंगाल के doctors के support, वो तो हमें details तो कुछ मालूम नहीं है, उसके बारे में, आपको details नहीं मालूम है, लेकिन कम से कम आपको, ने देखो, हम तो medical association के banner के नीचे, ये सब agitation पूरे मा, इंडिया बर हो रहा है, अच्छा आपको ऐसा नहीं लगता है, क्या नहीं है, जैसे जे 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 हॉस्पिटल ने भी जिस पर इंसिडन हुआ था, जे जे हॉस्पिटल ने सबसे पहले आवाज उठानी कैम में हुआ था, बहुत सारे सरकारी हॉस्पिटल में डॉक्टरों ने हरताल किये थे, और काफी लंबी तरीके से हरताल किये थे, लंबा हरताल किये थे, अब लोग नायर वाले लोग लेट हो गाए, ऐसा कुछ नहीं लगता आपको, नहीं आज के एम में भी चालू है, सायन में चालू है, कूपर हॉस्पिटल में भी चालू है, और पूरे महराष्टर के सब गवर्मेंट हॉस्पिटल में और मेडिकल कॉलिजिज में यह चालू है, ऐसे नहीं कि सिर्फ नायर कर रही है, वहां भी सब जगह चालू है, अब अच्छा पहले जो चल रहा था, वो गवर् सबका प्रॉब्लम सेम है सेक्यूरिटी सबसे क्या जान कोई खत्रा रहता है तो कोई काम भी नहीं कर सकते है इसके लिए यह सिंबॉलिक ओल ओवर इंडिया भी हो रहा है यदि अभी भी बंगाल गवर्मेंट ने यदि कुछ स्टेप्स नहीं लिए तो फिर हमें सोचना पड मैं महाराश्टर का एक मेंबर हूँ और उनके एडवाइजरी कमिटे में भी हूँ और बीम सी माट के भी एडवाइजरी कमिटे में तो आज यह प्रोटेस्ट कर रहे हैं आप लोग जैसा कि सर ने पहले बताया कि वेस्ट बेंगॉल में जो हुआ ऑगस्ट में उसके बाद इतना पूरे इंडिया भर में प्रोटेस्ट हुआ सब ने उसके बारे में बात की तो उसके बाद थोड़े दिन के बाद धीरे-धीरे सब चीज़े डाइलूट होने लगी फिर वो चीज़े डाइलूट नहीं होना चैसलिए हमारे खुद के कलीग्स जूनियर डॉक्टर्स वहाँ पर हंगर स्ट्राइक पर बैठे थे हंगर स्ट्राइक में इतने लोग बैठे हैं उसमें से पांच लोग आईस्यू सीस्यू में एड्मिट हो गया फिर भी पूरा नेशन नहीं सुन रहा था तो आज यह सिंबॉलिक प्रोटेस्ट जो है पूरे इंडिया भर में के इंटर्ण्स के यह लोग भी सपोर्ट करेंगे आज की सिंबॉलिक हंगर स्ट्राइट को वार्दात हुई थी जो तीन से चार लेडी डॉक्टर पले तो एक ही लेडी डॉक्टर राइथी तो इसके साथ में तीन साथ और दिन का ट्रांस्वर भी हो गया इसके बारे में इसके बारे में जैसा कि सर ने बोला हमें मतलब ज्यादा जानकरी नहीं है और उसके पर अल्रेडी इंवेस्टिकेशन चल रहा है तो आयमें जेडियन उसके उपर कुछ कमेंट अभी नहीं करेगा बंगाल की पूरी जानकरी है क्योंकि जेडियन के कुछ मेंबर्स बंगाल से सुवरांकर दथता और जेडियन के एक्टिव लीडर और वो खुद हंगर स्ट्राइक के साइट पे गए हमारे जो नाशनल आयमे लीडर्स है जैसे आरवी अशोकन सर हमारे नाशनल प्रेसिडेंट वो खुद उन दॉक्टर से मिलके आ है आयमे ने इस बात की जानकरी लिये और उन्हें पुरी पुरा सपोर्ट दिया है वो दॉक झाल